नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। RPSC 2nd grade S.St से संबंधित लोक प्रशासन का ये छठा वीडियो नोट है। ठीक है, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ वीडियो नोट थोड़ा लेंदी है आज, लेकिन आप इसे लास्ट तक देखिए क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो नोट। पाँच, पांचवें वीडियो नोट तक हम 95 पॉइंट्स तक बात कर चुके, ये 96 से हम शुरू कर रहे हैं। देखिए 96 संगठन के चार आधार कौन से थे, हमने आपको पिछले वीडियो नोट में बताए थे। फोर पी एस का, चार पी का जो फॉर्मूला था गुलिक का, जिसके अंदर कौन कौन से बताए थे, कार्य, पर्पस, प्रक्रिया, प्रोसेस, व्यक्ति, पर्सन, क्षेत्र, पैलेस। ठीक है, तो ये संगठन के चार आधार थे जो गुलिक ने भी बताए थे। इसी प्रकार जो विभिन्न जो जितने भी संगठन होते हैं उनका यदि अध्ययन करते हैं तो भी ये चार ही आधार हमें प्राप्त होते हैं। और ये वैसे फोर पी एस का जो फॉर्मूला था वो किसने दिया था, लूथर गुलिक ने। चलिए अब इसमें एक एक आधार की हम विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। पहला है इसमें 97 पॉइंट पे प्रयोजन या कार्य या पर्पस। देखिए प्रयोजन या कार्य या पर्पस क्या होता है भाई, जो हम उद्देश्य निर्धारित करते हैं। देखिए भाई इसके आधार पर संगठन का तो निर्माण किया जाता है। क्यों? क्योंकि वो हमें उस पर्पस से हमने उस संगठन का निर्माण किया है। तो प्रयोजन होता क्या है, वह अंतिम लक्ष्य जिसे पाने के लिए संगठन का निर्माण किया गया हो। एक हम लक्ष्य निर्धारित करते हैं जिसको हमने प्राप्त करना है, उसके लिए हमने क्या किया, संगठन का निर्माण किया। उदाहरण के लिए विभिन्न देश की सरकारों द्वारा, देशों की सरकारों द्वारा शिक्षा, यातायात जैसे क्षेत्रों में बहुत से उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु संगठन बनाए जाते हैं, जैसा कि हमारे देश में भी ये बनाए जाते हैं। और विभिन्न जो उद्देश्य होते हैं उनको प्राप्त करने के लिए विभिन्न संगठनों का निर्माण भी किया जाता है। ऐसा नहीं कि उद्देश्य बहुत हैं, संगठन एक है, नहीं, उद्देश्यों के साथ ही संगठनों की संख्या भी बढ़ती हुई चली जाती है। तो अब देखिए यहाँ पर हम आगे देखते हैं 98 में कि जो प्रयोजन है, पर्पस है, कार्य है, उसके आधार पर जो संगठन बनते हैं तो उनके कुछ गुण होते हैं। गुण मतलब मेरिट्स, ठीक है, गुण और दोषों की हम इसमें चर्चा करेंगे। तो प्रयोजन के आधार पर बने संगठनों के गुणों की बात करें तो ये दिए वालेस के द्वारा, ठीक है। अब इसमें पहले गुण की यदि हम बात करें तो इसमें होता है कार्यकुशलता में वृद्धि। तो कैसे होती है कार्यकुशलता में वृद्धि? देखिए प्रयोजन के आधार पर बने जो संगठन होते हैं उनसे कार्यकुशलता में वृद्धि होती है, क्योंकि एक ही कार्य की प्राप्ति के लिए सहायक जितने भी व्यक्ति होते हैं वो संगठन में एक ही अध्यक्ष के नीचे कार्य करते हैं। ठीक है, अध्यक्ष एक होता है, उसी के नीचे मिलजुल कर कार्य, मिलजुल कर कार्य करते हैं, जिससे क्या होता है, कार्य कुशलता में वृद्धि होती है। ये इसका गुण है।
बी देखिए, दोहरेपन का निवारण होता है। प्रयोजन के गुणों में ही बात करें हम तो इसमें एक गुण ये भी है कि इस कार्य में, एक कार्य से संबंधित जो सभी कार्य हैं वो एक ही संगठन के द्वारा किए जाते हैं। मान लो एक उद्देश्य निर्धारित कर लिया, उसकी जो फ्रीक्वेंसी में, उसकी जो बाउंड्री में, उसके जो संबंधित जितने भी कार्य होंगे वो एक ही संगठन द्वारा किए जाएंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, दोहरेपन का वहां पर निवारण हो गया कि उस कार्य से संबंधित, उद्देश्य से संबंधित सभी कार्य एक ही संगठन के द्वारा किए जा रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, इसमें दो गुणों में निश्चित उत्तरदायित्व, लक्ष्य, उद्देश्य, प्रयोजन की प्राप्ति के लिए गठित जो संगठन होता है वो उसका उत्तरदायित्व निश्चित हो जाता है। ठीक है। डी देखिए, नागरिकों को सुविधा। एक गुण ये भी है प्रयोजन का, प्रयोजन के आधार पर बने संगठनों का, कि जो विभाग होते हैं, गठित जो विभाग होते हैं, उनके कारण नागरिक अपने कार्य को करवाने में उनको आसानी रहती है। भाई विभागों के द्वारा हम कार्य करवाते हैं तो हमें कार्य करवाने में क्या है, आसान, आसानी है। यही आसानी से कार्य जितने भी प्रकार के आधार पर समझ लेते हैं, उन्हें ये भी होता है कि हमें किस विभाग में जाना है। कि भाई कार्य का यदि आधार समझ लिया तो नागरिकों को समझ में आ जाता है कि हमें इस कार्य हेतु, इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए किस विभाग की सहायता लेनी चाहिए। तो ये क्या हुआ, नागरिकों की सुविधाएं। तो इस प्रकार से हमने अभी आपसे बात की प्रयोजन या पर्पस के आधार पर बने संगठनों के कुछ गुणों की, जिनके अंदर हमने आपसे इन गुणों की चर्चा की है। देखिए, वीडियो को लाइक करते हैं, लाइक कर दीजिए और आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर 99 पर। प्रयोजन और पर्पस के देखिए, किसी भी चीज के यदि गुण होते हैं तो वहां पे दोष भी होते हैं। हर चीज के दो पहलू होते हैं। तो वालेस द्वारा यहाँ पर प्रयोजन के आधार पर बने संगठनों के दोष भी दर्शाए गए हैं, जिसमें पहला है दोस्तों विभागीकरण की प्रवृत्ति। देखिए, संगठन के जो सदस्य होते हैं वो एक ही विभाग में कार्य करने के कारण उनके अंदर क्या आ जाता है, विभागीकरण, विभागीकरण की जो प्रवृत्ति होती है उसके वो शिकार हो जाते हैं एक तरीके से। वे केवल और केवल संगठन से संबंधित बातों पर ही ध्यान देते हैं, संगठन के बाहर की बातों पर वो ध्यान नहीं देते। कई बार आपने अधिकारियों को, कर्मचारियों को कहते हुए सुना होगा कि ये हमारे क्षेत्र से बाहर है, तो उनमें विभाग, विभागीकरण की क्या आ गई, प्रवृत्ति आ गई। तो ये एक उन्होंने दोष बताया है। बी देखिए, कार्यों की उपेक्षा। भाई व्यापक जो उद्देश्य होते हैं, बड़े जो उद्देश्य होते हैं, उनकी प्राप्ति के लिए गठित विभाग में छोटे-छोटे कार्यों की उपेक्षा कर दी जाती है, ठीक है, उनको छोड़ दिया जाता है। ये दोष है एक। पुनरावृत्ति की बात करें तो दोष में, प्रयोजन में, तो ऐसे बहुत सारे संगठनों के कार्य होते हैं जो दोहराई, दोहराने पर आ जाते हैं, ठीक है, या जिनमें दोहरापन आ जाता है। जैसे जो सार्वजनिक सार्वजनिक निर्माण विभाग भी भवनों भवनों का निर्माण करवाता है और रेलवे विभाग भी अपने लिए स्वयं के भवनों का निर्माण कराता है। तो इस प्रकार से पुनरावृत्ति की यहाँ पर भावना आ जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फोर पी, फोर पीज में से एक पी प्रक्रिया या प्रोसेस की। देखिए प्रोसेस है क्या भाई, प्रक्रिया से मतलब तो ये हुआ कि तकनीकी व्यवसाय या किसी विशेष कार्य की निपुणता से। देखिए प्रोसेस या प्रक्रिया का मतलब है किसी विशेष कार्य की निपुणता से होता है, ठीक है। तो उन सभी लोग, वो सभी लोग एक ही प्रक्रिया से कार्य करते हैं जो एक संगठन से जुड़े होते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है कि जब संगठन प्रक्रिया आधार पर बने तो सभी का मतलब है यहाँ पर कर्मचारी एक ही तरीके से कार्य करते हैं। जैसे भाई लेखा हो गया, चिकित्सा, कानूनी, ये जितने भी विभाग बने, संगठन बने, इनके अंदर जो कर्मचारी जुड़े होते हैं वो एक ही प्रक्रिया के आधार पर कार्य करते हैं। अब इस प्रक्रिया के ये जो पी जो नेक्स्ट है, प्रक्रिया वाला, प्रोसेस वाला, इसके भी कुछ गुण और दोष हैं जिनकी हम चर्चा कर लेते हैं। तो प्रक्रिया के आधार पर बने संगठनों के पहले हम बात करेंगे गुणों की, जिसमें पहला गुण है विशेषीकरण व दक्षता में वृद्धि। देखिए विशेषज्ञ जो होते हैं वो तकनीकी व्यक्तियों के एक साथ, ठीक है, एक ही संगठन में कार्य करने के लिए उनमें दक्षता में वृद्धि होती है। विशेषीकरण तथा तकनीकी दक्षता का संपूर्ण उपयोग संभव है। तो यहाँ पर यदि प्रक्रिया के आधार पर संगठनों की बात करें तो यहाँ पर दक्षता और विशेषीकरण का संपूर्ण उपयोग होता है और उनमें वृद्धि भी होती है। बी देखिए मितव्ययी होना। प्रक्रिया के आधार पर बने संगठन मितव्ययी होते हैं। मतलब विशेषज्ञ और तकनीकी जो व्यक्तियों के एक ही स्थान पर कार्य करने से उनके कार्य का जो करने का तरीका होता है उसमें आवश्यक व महंगे उपकरणों को एक ही स्थान पर समायोजित करने से भारी बचत होती है, ठीक है। अलग-अलग जगह यदि हम उतने ही उपकरण प्रयोग में लेंगे तो हमारा खर्चा बढ़ेगा, तो यहाँ पर मितव्ययी होते हैं, खर्चे कम होते हैं। अगर विशेषज्ञों को अलग-अलग विभागों से संबद्ध कर दिया जाए तो क्या होगा, ये महंगे उपकरणों को प्रत्येक स्थान पर उपयोग में लिया जाएगा और ये मितव्ययी होना वहां पर संभव नहीं होगा, खर्चे बढ़ जाएंगे।
नेक्स्ट गुण की बात करें तो एक रूपता और समन्वय। देखिए, एक प्रकार की सेवाएं प्रदान करने वाले जो विशेषज्ञ होते हैं वो एक ही संगठन में कार्य करते हैं, ये हम अच्छे से जानते हैं। तो इससे संगठन के कार्यों में क्या आती है, एक रूपता आती है और उनमें समन्वय आता है, ठीक है, कोऑर्डिनेशन होता है उनके अंदर। नेक्स्ट देखिए डी, उन्नति के लिए अधिक अवसर मिलते हैं। यहाँ पर गुण है ये, एक ही प्रकार के संगठन में जो विशेषज्ञ व्यक्तियों को अपने जो व्यवसायिक जीवन होता है, कमर्शियल जो उनकी लाइफ होती है, उसमें उन्नति, प्रोग्रेस के अधिक अवसर प्राप्त होते हैं। तो ये प्रक्रिया के आधार पर बने गुण हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम इसी में बात करेंगे 102 पे, 102 में प्रक्रिया के आधार पर बने संगठनों के कुछ दोष द्वारा जो भी वॉलेस द्वारा बताए गए हैं। पहला इसमें संकुचित दृष्टिकोण। देखिए, संकुचित दृष्टिकोण का हम इतना सा कह सकते हैं कि ये जो संगठन होते हैं ना, ये कार्यरत जो विशेषज्ञ है केवल अपने विषय क्षेत्र पर ही ध्यान देते हैं, उनका दृष्टिकोण नैरो हो जाता है, संकीर्ण हो जाता है। इसलिए इस प्रकार की व्यवस्था संपूर्ण प्रशासन के लिए हानिकारक होती है। हानिकारक व्यवस्था बता दिया, संकुचित दृष्टिकोण हो जाएगा अगर वो प्रक्रिया के आधार पर ही संगठन बने हैं तो। नेक्स्ट देखिए, साधनों पर अनुचित बल। ये जो संगठन होते हैं प्रक्रिया के आधार पर बने होते हैं, इनमें उद्देश्यों की बजाय साधनों पर अधिक बल दिया जाता है। तो इस प्रशासन का मुख्य लक्ष्य जनता की सेवा करना भूल जाते हैं ये लोग। जो मुख्य लक्ष्य होता है जनता की सेवा करना, उसको भूल जाते हैं और उद्देश्यों की बजाय साधनों पर अधिक बल देते हैं। नेक्स्ट देखिए, संघर्षों में वृद्धि, दोष है ये। तो संघर्षों में वृद्धि क्या है? विशेषज्ञ जब एक साथ कार्य करने से प्रक्रिया आधारित संगठनों में क्या होता है, विशेषज्ञ व मध्य व्यवसायिक में मैं की स्थिति आ जाती है, अहम की स्थिति आ जाती है। यह व्यवसायिक जो अहम होता है आपस में ईर्ष्या और संघर्षों को बढ़ावा देता है। तो ये प्रक्रिया के आधार पर बने संगठनों के कुछ दोष थे जो वॉलेस द्वारा बताए गए। दोस्तों, अब तक वीडियो नोट आपको कैसा लग रहा है कमेंट करते जाइए। नेक्स्ट देखिए 103, 103 पे नेक्स्ट फोर पी एस में से पी है पर्सन या व्यक्ति। कभी ऐसा भी होता है कि व्यक्तियों को संगठन का आधार बनाया जाता है, बिल्कुल होता है भाई। किसी विशेष व्यक्ति समूह कल्याण और उनके विशेष सेवाएं प्रदान करने के उद्देश्य से एक विभागों का गठन कर दिया जाता है, ठीक है। तो अनेक प्रकार की सेवाएं प्रदान करने के लिए प्रयास भी करते हैं, उस वर्ग का उत्थान और उन्नति का प्रयास भी करते हैं। क्या होता है इसमें, व्यक्ति आधारित विभाग की स्थापना होती है और किसी विशेष वर्ग की सहायता, किसी विशेष वर्ग को सहायता प्रदान करने की यहाँ पर प्रयास होते हैं। तो व्यक्ति आधारित संगठन, तो देखिए व्यक्ति आधारित जो संगठन है उसके हम 104 में गुणों की बात कर लेते हैं। पहला इसमें है समन्वय। देखिए इनके ये लाभ ही हैं, गुण में है जो लाभ हैं। इस प्रकार के संगठन में जो व्यक्ति आधारित होते हैं, इसमें एक निश्चित वर्ग को सेवाएँ प्रदान कर दी जाती हैं। तो प्रदान की जाने वाली सेवाओं के बीच में समन्वय स्थापित करने में यहाँ पर सुविधा रहती है। नेक्स्ट देखिए बी, निश्चितता। व्यक्ति आधारित संगठन के गुणों में एक निश्चितता है, लाभ है ये, क्योंकि इस आधार पर जो गठित संगठन होता है उसमें यह निश्चित हो जाता है कि किस संगठन द्वारा किस वर्ग को सेवाएँ प्रदान की जानी है। ठीक है, निश्चितता हो जाती है ये। नेक्स्ट देखिए समस्याओं का समाधान। ये जो संगठन है व्यक्तियों पर आधारित, इसमें समस्त समस्याओं का निराकरण का प्रयास किया जाता है और इसमें जो सेवा जिन व्यक्तियों की की जाती है उस समूह से घनिष्ठ संबंध भी स्थापित हो जाता है। विभाग की उन्नति में ध्यान दिया जाता है यहाँ पर। नेक्स्ट जो गुण है, व्यक्तियों से संबंधित जो संगठन होता है वो लाभ प्राप्त करने वाले समूह के संगठन में उन्नति में गहन आस्था रखता है और अपना सारा समर्थन इन्हें प्रदान करते हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि विभागीय उन्नति से संगठन उनके हित में ज़्यादा बेहतर कार्य कर पाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, चलो व्यक्ति आधारित संगठनों के दोष। इसमें ए है अत्यधिक विभागों के होने का भय। देखिए, यदि व्यक्ति आधारित संगठन है तो छोटे-छोटे अनेक विभागों का निर्माण हो जाएगा, क्योंकि एक समाज में अनेक समूह का अस्तित्व होता है। इस प्रकार से एक होल्डेन कमेटी थी, उसने छोटे-छोटे विभागों को लिलीपुटियन प्रशासन कह दिया। लिलीपुटियन एडमिनिस्ट्रेशन की संज्ञा किसने दी? होल्डेल कमेटी ने व्यक्ति आधारित छोटे-छोटे विभागों को, संगठनों को। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए बी, कार्य निर्धारण में कठिनाई। भाई बहुत सारे व्यक्ति समूह के हित में कई क्षेत्रों में समानताएँ रखते हैं, तो ऐसी स्थिति में विभाग के कार्य क्षेत्र का निर्धारण करने में कठिनाई का सामना करना पड़ता है। विशेषीकरण का विरोध होता है इसमें। व्यक्ति को जो समूह के हित होते हैं उसमें बहुआयामी कार्यक्रमों का आयोजन करने के कारण संगठन के विशेषीकरण के सिद्धांत के ये विरोधी हो जाते हैं। नेक्स्ट देखिए डी, राजनीतिक दबाव। इस प्रकार के संगठन में व्यक्ति समूह के आधार पर निर्मित होने के कारण राजनीतिक दबाव से प्रभावित होता है, उन पर प्रभाव पड़ता है और राजनीतिक उतार चढ़ाव का इस प्रकार के संगठनों पर डायरेक्टली इफेक्ट पड़ता है, प्रत्यक्ष प्रभाव भी पड़ता है। ठीक है, तो हमने थ्री पी एस की बात कर ली, लास्ट है फोर पी एस क्षेत्र।
अब देखिए क्षेत्र क्या होता है, वो स्थान जहां पर कार्य होता है वो संगठन का आधार होता है। क्षेत्र में ये कहा गया है। तो प्रत्येक क्षेत्र विशेष अपनी अलग समस्याओं के साथ लिए होता है, उनका समाधान करने के लिए अलग-अलग संगठन या विभाग की आवश्यकता होती है। तो इस प्रकार यदि कोई संगठन एक क्षेत्र विशेष की आवश्यकताओं के आधार पर निर्मित कर दिया जाता है तो उसको क्षेत्रीय संगठन या भौगोलिक संगठन कह दिया जाता है। जैसे भारत में क्षेत्र के आधार पर अनेक जिलों का निर्माण किया गया है, ठीक है, ये चीज हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल के तौर पर देख ली। तो जब क्षेत्र, जब कोई संगठन क्षेत्र विशेष की आवश्यकता पर निर्मित हो तो वह क्षेत्रीय संगठन कहलाता है। क्लियर? चलिए 107 पे देखिए, क्षेत्र आधारित संगठनों के गुण। भाई पहला इसमें गुण है समन्वय वाला। ऐसे संगठनों में समन्वय स्थापित करने में सुविधा रहती है। एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न सेवाएं प्रदान करने के लिए समन्वय स्थापित करने में सुविधा रहती है, ठीक है, क्योंकि क्षेत्र में समानताएं होंगी ना, विशेषताएं होंगी ना, जो विशेषताएं होंगी वो समान होंगी, तो यहाँ पर उन संगठनों में समन्वय स्थापित करने में सुविधा रहती है। दूसरा गुण है इसमें बी, अनुकूलन। देखिए ऐसे संगठनों के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, राष्ट्रीय योजनाओं और कार्यक्रमों को क्षेत्र में विशेष की आवश्यकताओं के अनुसार उनको अनुकूलित कर सकते हैं। कार्य में सुविधा, क्षेत्रीय संगठनों में कर्मचारी स्थानीय आवश्यकताओं और परिस्थितियों से जानकार होते हैं, उनसे रूबरू होते रहते हैं, इसलिए कार्य करने में सुविधा होती है और जनता से सीधा संपर्क स्थापित हो जाता है। तो ये भी हम गुणों की बात कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए गुण, दूर के क्षेत्रों में भी प्रशासन संभव होता है। देखिए जो दूर दूरस्थ जो इलाके होते हैं वहां पर प्रशासनिक संगठनों का निर्माण करके दूरस्थ क्षेत्रों में भी प्रशासन संचालित करने में सुविधा रहती है। लंबी दूरी, यातायात और संचार के साधनों के अभाव के बावजूद भी प्रशासन वहां पर चलाया जाता है। ये क्षेत्र आधारित संगठनों के क्या हैं, गुण हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्षेत्र आधारित संगठनों के दोष की। देखिए यहाँ पर राजनीतिक दबाव, क्या क्षेत्रीय आधार पर गठित जो संगठन होते हैं वो राजनीतिक दबाव के शिकार हो जाते हैं, क्षेत्रीय नेता उन्हें अपने प्रभाव में ले लेते हैं। इस प्रकार ऐसे संगठनों में राजनीतिक दबाव अन्य संगठनों की अपेक्षा अधिक मिलता है, ठीक है, सबसे ज्यादा राजनीतिक दबाव मिलता है क्षेत्र आधारित संगठनों में। भी देखिए क्षेत्रीयता की भावना आ जाती है इनके अंदर। क्या क्षेत्रीयता की भावना आ जाती है? क्योंकि ये एक निश्चित क्षेत्र से संबंधित होते हैं, तो क्षेत्र विशेष के लिए अलग संगठन होते हैं, तो लोगों में संकीर्ण मनोवृत्ति आ जाती है, वही नैरो सोच हो जाती है इनकी। इस कारण क्षेत्रीय भावना पर गठित ये विभाग स्थानीयता और फूट की भावना को भी प्रोत्साहन दे देते हैं, आपस में फूट हो जाती है, ठीक है। सी देखिए, राष्ट्रीय नीति में एकरूपता नहीं मिलती यहाँ पर। इस प्रकार का जो संगठन गठित होता है वो आवश्यकता के अनुसार कार्य करता है। तो राष्ट्रीय नीति के एकरूपता क्या अभाव मिलता है यहाँ पर? राष्ट्रीय नीति में एक समान रूप यहाँ पर नहीं प्राप्त होता है। ठीक है, तो दोस्तों हमने संगठन के फोर पी एस पे आपको ये एक कंप्लीट वीडियो नोट दिया है। आपको ये वीडियो नोट कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। देखिए, शेयर करने से लोग ज़्यादा जुड़ेंगे, लोग ज़्यादा जुड़ने से हमारा जो ये प्रयास है वो अधिकतम सफल हो पाएगा। आई होप आप मेरा साथ ज़रूर देंगे, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ और आपका साथ और मेरा साथ मिलेगा तो सफलता ज़रूर मिलेगी। वीडियो नोट देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।